अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, हमारा चैप्टर नंबर सेकंड चल रहा है और इसमें हमने एक लेक्चर कर लिया था अपना। आज हम अपना नेक्स्ट लेक्चर करने जा रहे हैं थ्री स्टेट्स ऑफ मैटर का। और थ्री स्टेट्स ऑफ मैटर में आज हम पढ़ेंगे कि डिफ्यूजन क्या होता है। ठीक है, सबसे पहले हमें समझना है कि डिफ्यूजन क्या होता है ताकि हम आगे अपना एक लॉ प्रूफ कर सकें। बग़ैर डिफ्यूजन या बग़ैर डेंसिटी के पता किए हम ग्राम्स लॉ ऑफ डिफ्यूजन को नहीं कर सकते। ठीक है, तो क्या कहते हैं डिफ्यूजन में कि the movement of particles from one from region of higher concentration to region of lower concentration, कि अगर हमारे पास पार्टिकल्स की मूवमेंट हो हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन के रीजन की तरफ, तो हम इसे कहते हैं, ये हमारे पास कहलाता है डिफ्यूजन। पहले भी डिस्कस कर चुके हैं डिफ्यूजन होता क्या है। बेसिकली मैंने आपको बताया था रूम के एक कॉर्नर पे खड़े होकर अगर आप एक परफ्यूम की बोतल से या बॉटल से आप स्प्रे करते हैं तो वह स्प्रे के मॉलिक्यूल्स क्या करते हैं, उस कमरे के अंदर फैलना शुरू करते हैं। स्प्रे के अंदर जो मॉलिक्यूल होते हैं वो परफ्यूमरी होते हैं, अरोमा वाले होते हैं, खुशबू वाले होते हैं। और जो हमारे एटमॉस्फेयर में गैस के मॉलिक्यूल हैं वो ऑर्डरलेस हैं, विदाउट स्मेल हैं। तो जब खुशबू वाले मॉलिक्यूल्स या एरोमेटिक मॉलिक्यूल्स निकलते हैं और निकलने के बाद स्प्रे से क्या करते हैं, इसके अंदर मूव करना, मिक्स होना शुरू करते हैं। बोतल के अंदर हायर कंसंट्रेशन थी और कमरे के अंदर लोअर कंसंट्रेशन की वजह से वो लोअर कंसंट्रेशन में मूव करना शुरू कर देते हैं। और ये जो मिक्स होना है, स्प्रेड करना है मॉलिक्यूल का, ये कहलाता है डिफ्यूजन। ठीक है, एक और डेफिनेशन इस तरह कर सकते हैं, eventually the particle will disperse evenly through the space. Space के अंदर पार्टिकल्स का जो है वो डिस्पर्स हो जाना। ठीक है, अब अगर मॉलिक्यूल इस तरह निकलते हैं और निकलकर पूरे इस रूम में फैल जाते हैं, यानी कि हायर कंसंट्रेशन इस तरफ है और लोअर कंसंट्रेशन इस तरफ जाते हुए लोअर कंसंट्रेशन की तरफ, मिसाल के तौर पर रूम के इस कॉर्नर पे खड़े हैं आप, इस कॉर्नर पे खड़े होकर आपने स्प्रे किया और स्प्रे करने के बाद मॉलिक्यूल क्या करने लगे, मूव करने लगे लोअर कंसंट्रेशन की तरफ। तो ये लोअर कंसंट्रेशन की जो मूवमेंट है वो हमारे पास कहलाती है डिफ्यूजन। ठीक है, स्प्रे की बॉटल से जब स्प्रे करते हैं तो रूम के अंदर डिफ्यूजन शुरू हो जाता है, लेकिन स्प्रे की बॉटल से जो टिनी हॉल हो इसका, उस होल से जो निकलना है पार्टिकल्स का, वो हमारे पास कहलाता है इफ्यूजन।
The passage of a gas under pressure through a tiny tiny opening, एक टाइनी ओपनिंग से जो छोटी सी ओपनिंग है स्प्रे बॉटल की, वहाँ से मॉलिक्यूल्स का निकलना, पास करना, ये हमारे पास कहलाता है इफ्यूजन। लाइक अगर ये हमारे पास एक टायर है, इस टायर के अंदर अगर एक कील लग जाती है तो इसके अंदर के जो मॉलिक्यूल्स हैं वो बाहर की तरफ आना शुरू करेंगे। जो ये पॉइंट है, इस पॉइंट पे जहाँ पर कील लगी है, यहाँ से जो मॉलिक्यूल बाहर आ रहे हैं, ये कहलाएगा इफ्यूजन। ठीक। अच्छा, डिफ्यूजन समझ में आ गया, स्प्रेडिंग ऑफ मॉलिक्यूल जो हमारे पास है डिफ्यूजन कहलाता है। अब रेट ऑफ डिफ्यूजन क्या आता है? The volume occupied by the spreading molecules with respect to time. अगर टाइम के रिस्पेक्ट में देखें मॉलिक्यूल का एटमॉस्फेयर में डिफ्यूज़ हो जाना, तो ये हमारे पास कहलाता है रेट ऑफ डिफ्यूजन। मिसाल के तौर पर अगर मैं स्प्रे की बोतल को जब स्प्रे करता हूँ तो स्प्रे करने के बाद मैं उसे जब स्प्रे करते वक्त जब स्प्रे करने लगा हूँ, मैं टाइम स्टॉप वॉच ऑन कर देता हूँ और फिर उसके बाद जब खुशबू पूरे कमरे में फैल जाती है फिर स्टॉप वॉच ऑफ कर देता हूँ। अगर इस कमरे का जो वॉल्यूम है जिसमें आप बैठे हैं, अगर मान लेते हैं दस हज़ार डी एम क्यूब है और स्प्रे की बोतल जब आपने की उसको फैलने में दस सेकेंड लग गए, तो इस कमरे में फैलने के दस सेकेंड लग गए, इसका मतलब है कि आपके पास वन थाउजेंड पर सेकेंड उस गैस का डिफ्यूजन हो रहा है। ठीक है, अब यही है कि ये जो हायर कंसंट्रेशन है इसकी तरफ जाना लोअर कंसंट्रेशन की तरफ, इस तरह ये मॉलिक्यूल हायर कंसंट्रेशन में यहाँ मौजूद थे, इनको स्प्रे किया गया, ये फैलना शुरू हुए और फैलते फैलते पूरे रूम में फैल गए। यहाँ से यहाँ तक जो टाइम आपको रिक्वायर्ड होगा, यानी कि जो टाइम आपको स्टॉप वॉच पे नज़र आएगा यहाँ से यहाँ तक फैलने का, वो आप टाइम नोट करोगे, टाइम के डोमेन में लोगे तो हमारे पास ये कहलाता है <clears throat> rate of diffusion. तो जितने वॉल्यूम में फैल रहा है विद रिस्पेक्ट टू टाइम, यानी कि रेट ऑफ डिफ्यूजन हमारे पास जितने वॉल्यूम में फैल रहा है विद रिस्पेक्ट टू टाइम, ये थोड़ा सा गलत लिखा हुआ आ गया, जितने टाइम वॉल्यूम में फैल रहा है विद रिस्पेक्ट टू टाइम, ये हमारे पास कहलाता है रेट ऑफ डिफ्यूजन। ठीक है, यहाँ भी देख लेते हैं डेंसिटी क्या चीज़ है। तो हमने रेट ऑफ डिफ्यूजन को मालूम कर लिया, वो क्या चीज़ है। अब हम आ रहे हैं डेंसिटी पर। डेंसिटी क्या चीज़ होती है कि हम डी से डेंसिटी को रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है, एम को मास को एम से रिप्रेजेंट करते हैं और वॉल्यूम को हम वी से रिप्रेजेंट करते हैं। तो हम कहते हैं जो डेंसिटी है वो क्या है, density is the specific property of matter that is related to the mass divided by volume. जो भी उसका इसका मास है उसको आप उसके वॉल्यूम से डिवाइड कर दो, ये कहलाती है डेंसिटी। तो मास और डेंसिटी आपस में डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है और वॉल्यूम डेंसिटी के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, यानी कि वॉल्यूम बढ़ेगा तो डेंसिटी कम होगी मास बढ़ेगा तो डेंसिटी भी साथ साथ बढ़ेगी। तो जहाँ पर डेंसिटी आ रहा होगा, बढ़ता है, वहाँ पे मास भी बढ़ेगा। जहाँ पे मास बढ़ेगा, वहाँ पे डेंसिटी भी बढ़ेगा। दोनों एक दूसरे के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होंगे। तो डेंसिटी भी हमें समझ में आ गई क्या चीज़ है और माँ हमें रेट ऑफ डिफ्यूजन ही पता लग गया। अब हम ग्राहम्स लॉ ऑफ डिफ्यूजन पे, क्योंकि ग्राहम्स लॉ में एक जो चीज़ कंपोनेंट है वो हमारे पास है रेट ऑफ डिफ्यूजन और दूसरा हमारे पास है डेंसिटी। कहते हैं the rate of diffusion of gases is inversely proportional to the square root of density, यानी कि जो हमारे पास रेट ऑफ डिफ्यूजन है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है डेंसिटी के रूट के। क्यों? क्योंकि डेंसिटी अगर बढ़ेगी तो साइज मॉलिक्यूल का बढ़ जाएगा, और अगर साइज मॉलिक्यूल का बढ़ गया तो उसको फैलने में उतना ही देर लगेगी। अब मिसाल के तौर पर आपको मैं एग्जांपल देता हूँ, एक फुटबॉल के ग्राउंड में अगर आप 22, अ, जो प्लेयर हैं उनको कहते हैं कि फैल जाएं ग्राउंड के अंदर, तो अगर 50 किलो के वज़न के हैं तो उनको फैलना, 50 केजी को फैलना, और फिर 100 किलो के एक जो 22 हैं हमारे पास उनको कहेंगे फैल जाएं, तो यकीनन आप बताओगे कि जो 50 किलो वाले हैं वो ज़्यादा तेज़ी से ग्राउंड के अंदर फैल जाएंगे then 100 kilo, क्योंकि 100 किलो का मास ज़्यादा है, उनकी मूवमेंट स्लो होगी। इसीलिए यहाँ पर हम कहते हैं कि जो मॉलिक्यूल गैस के जिसका मास ज़्यादा है उनकी मूवमेंट स्लो होने की वजह से डिफ्यूजन रेट क्या होगा, वो भी स्लो होगा, क्योंकि मास ज़्यादा है, मॉलिक्यूल्स का मॉलिक्यूल के अंदर जाना मुश्किल होगा और मूवमेंट भी स्लो होगी, जिस वजह से rate of diffusion inversely proportional आ जाएगा, अ, the root of density के। मैथमेटिकली कैसे कर सकते हैं हम कि हमारे पास जो रेट ऑफ डिफ्यूजन है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है रूट ऑफ डेंसिटी के। अच्छा, यहाँ पर हमने is equal to लगा दिया इसकी जगह पे, तो एक कांस्टेंट आ गया के, जहाँ हमारे पास के जो है वो रेट कांस्टेंट के बराबर है, आर जो है हमारे पास रेट ऑफ डिफ्यूजन के बराबर है और डी हमारे पास डेंसिटी के बराबर है, ठीक है। तो if the rate of diffusion of two gases, अगर दो गैसेस को आप कंपेयर करते हैं तो एक का आप कहेंगे कि आर वन हमारे पास बराबर है कि इसके के डिवाइडेड बाय डी वन के, कांस्टेंट तो बराबर रहेगा। और दूसरे केस में आप कहेंगे कि are to हमारे पास किसके बराबर है, के divide by root D two के। इन दोनों को आपस में कंपेयर करते हैं, आर को टू से डिवाइड करते हैं, इस वैल्यू को भी इससे डिवाइड करते हैं। जब हम दोनों इक्वेशन को कंपेयर करते हैं तो हमारे पास बन जाती है equation R one upon R two, और ये ऊपर वाली इक्वेशन और ये नीचे वाली इक्वेशन, के इन दोनों में क्या हो जाएगा, कैंसिल, ठीक है। ये ऊपर आने के बाद डी टू ऊपर आ जाएगा और डी वन नीचे चला जाएगा। तो ये इक्वेशन बन गई R one upon R two is equal to root D two upon D one, ठीक है। इसको होल रूट में भी कर सकते हैं हम कि R one upon R two is equal, दोनों पे रूट है इसलिए हमने इसको होल रूट कर दिया।
ठीक है। Since the density of the gas is proportional to its molecular mass, क्योंकि मॉलिक्यूलर मास और डेंसिटी आपस में एक बढ़, साथ बढ़ते हैं, साथ कम होते हैं, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, तो इस D2 की जगह एम मास भी रख सकते हैं M2, और इस D1 की जगह पे मास M1 रख सकते हैं। दो ये इक्वेशंस हो गई, दो इक्वेशन हम आगे न्यूमेरिकल्स में इस्तेमाल करेंगे, ये वाली भी जहाँ डेंसिटी का यूज़ होगा और जहाँ पे मॉलिक्यूलर मास का यूज़ होगा हम वो ये वाली इक्वेशन इस्तेमाल करेंगे। ठीक है। Since the rate of diffusion is inversely proportional to the time taken for the diffusion, again क्या टाइम भी डिपेंड करता है, तो हम ये कहेंगे कि हमारे पास आर जो है वो पहले भी बता चुके हैं कि जितने वॉल्यूम में फैल रहा है divided by time with respect to time, ये हमारे पास रेट ऑफ डिफ्यूजन कहलाता है। तो हम इस आर की जगह पे आर वन की जगह पे रख सकते हैं हम V one upon T one और are to की जगह पे हम सकते हैं V two upon T two. तो जो फॉर्मूला हमारे पास बन जाएगा वो ये वाला होगा, T one upon T two multiply by V two upon V one is equal to root M one upon M two. अच्छा, ये बात याद रखिएगा, ये वाली इक्वेशन मैक्सिमम इस्तेमाल होती है, ये वाली इक्वेशन मैक्सिमम इस्तेमाल होती है, इसका काम कम है हमारे पास। जहाँ पे टाइम और वॉल्यूम दोनों दिया होगा और मॉलिक्यूलर मास दिया होगा, आपने ये वाला फार्मूला यूज़ करना है। जहाँ पे रेट ऑफ डिफ्यूजन का कंपेरिजन होगा वो यहाँ पर ये वाला फार्मूला यूज़ करना है। जहाँ पे अगर डेंसिटी भी आती है तो फिर ये वाला फार्मूला यूज़ करना है। ठीक है, याद रखिएगा दोनों फार्मूलों को। अच्छा, Graham's law, determine the relative rate of diffusion for the krypton. अब हम एक न्यूमेरिकल की तरफ जाते हैं कि क्रिप्टॉन और ब्रोमीन दो हमारे पास गैसेस हैं, इन दोनों को हमें कंपेयर करना है रेट को। The first gas is gas A and second gas is gas B. Relative rate mean find the ratio R A upon R B. आपने R A upon R B मालूम करना है। ठीक है, फर्स्ट गैस हमारे पास जो है ए है और सेकंड गैस हमारे पास बी है। ठीक है, तो ये क्रिप्टॉन है, ये हमारे पास ब्रोमीन है। क्रिप्टॉन का मॉलिक्यूलर मास तकरीबन 80, सॉरी ब्रोमीन का 80 और क्रिप्टॉन का 83.8 यानी 84। ठीक है, इन दोनों को कंपेयर करने के लिए हम आ, देख लेते हैं R A upon R B root M B upon M A. अब आर ए और आर बी मालूम करना है हमें। मॉलिक्यूलर मास हमें दोनों के गिवन है, एक का ये रहा और एक का ये रहा। ठीक है, अब इस इक्वेशन को इस तरह भी लिख सकते हैं हम, आर ए की जगह पे हम आर क्रिप्टॉन कर दें, आर बी की जगह पे हम आर ब्रोमीन कर दें और एम बी की जगह पे हम आर एम ब्रोमीन कर दें और एम ए की जगह पे हम एम क्रिप्टॉन कर दें। तो अगर वैल्यू रखते हैं हम तो क्योंकि हमारे पास ब्रोमीन जो है वो बी टू की सूरत में होता है, तो इसका मास कितना है 80, तकरीबन इसके बराबर, इसको हमने मल्टीप्लाई कर दिया 2 से, तो हम यहाँ रखेंगे 159.80, ठीक है। और इसका ये क्रिप्टॉन हमारे पास सिंगुलर फॉर्म में मिलता है, यानी कि, अ, मोनोएटॉमिक फॉर्म में मिलता है, तो इसका मास ऐसे ही आ जाएगा। याद रखिएगा bromine B, B R two की फॉर्म में मिलता है, इसलिए यहाँ पर एटीन, अ, सेवेंटी नाइन पॉइंट नाइन ही रखा गया, यहाँ पे वैल्यू 2 से मल्टीप्लाई करके रखी गई है, ठीक है। तो 159.80 डिवाइड बाय 83.80, इससे डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा 1.38, ठीक है। और ये जो आंसर आया हमारे पास, यानी कि <clears throat> जो हमारे पास ब्रोमीन है और जो क्रिप्टॉन है, इन दोनों में जो क्रिप्टॉन है वो हमारे पास 1.38, यानी कि एक सिलेंडर के अगर हम अंदर हमारे पास क्रिप्टॉन भी है ब्रोमीन भी है, उस सिलेंडर का हम जो नोजिल है या वॉल है उसको ओपन कर देते हैं, तो दोनों जो गैसेस बाहर आएंगी उसके अंदर, उसके अंदर जो रेट ऑफ डिफ्यूजन होगा या इफ्यूजन होगा वो किसके बराबर होगा, 1.38 बाय 1, यानी एक मॉलिक्यूल ब्रोमीन का आएगा तो 1.38 मॉलिक्यूल्स जो हैं वो क्रिप्टॉन के रिलीज हो रहे होंगे। बात समझ में आ रही है? तो इन दोनों के दरमियान जो रेशियो आ गया, क्रिप्टॉन यहाँ लिखा है तो 1.38 क्रिप्टॉन निकलेगा, इसके नीचे कुछ नहीं लिखा है इसका मतलब है 1 लिखा है, तो ब्रोमीन का एक मॉलिक्यूल निकलेगा। तो one is to three point, uh, one point three eight ratio जो होगा वो इस गैसेस के डिफ्यूजन का होगा, ठीक है। Krypton diffuses 1.381 times faster than bromine. देखें bromine B, B R two होता है, इसलिए इस मास को 2 से मल्टीप्लाई किया हुआ है। ग्राम्स तो को आगे मजीद लेके चलते हैं, तो लिखा है an unknown gas diffuse 4.0 times faster than oxygen. बोला एक अननोन गैस है, पता नहीं कौन सी गैस है, ठीक है, <clears throat> लेकिन वो 4 टाइम्स ज़्यादा तेज डिफ्यूज करती है किससे, ऑक्सीजन से। फाइंड द मोलर मास, उस गैस का आप मोलर मास फाइंड करें। The first gas is gas A, इसको हम गैस ए मान लेते हैं, और and the second gas is B, जो बी है वो हमारे पास ऑक्सीजन होगी। तो हमारे पास रेट ऑफ डिफ्यूजन कह रहा है R A upon R B किसके बराबर है, वो 4 के बराबर है अगर, ठीक है, फोर इज टू वन के। तो R A upon R B is equal to M A, M B upon M A. A की जगह आर ए तो ए ही रहेगा, यहाँ पे ऑक्सीजन की जगह पे हम आर बी की जगह पे हम ऑक्सीजन लगा देते हैं, ठीक है। इसी तरह एम बी की जगह पे एम ऑक्सीजन और एम ए, ठीक है।
अब यहाँ पे हमने आर ए की वैल्यू रख दी, यानी कि ये फोर टाइम फास्टर है तो फोर रख दिया, या फोर अपॉन वन भी रख सकते हैं अगर आप रखना चाहें, यानी कि R A upon R B का मतलब होगा R A divide by R oxygen. तो आर ऑक्सीजन की जगह पर आपने जो रखा है वो अपने वन रखा है, क्योंकि वन से कंपेयर किया गया है इसको, वन फोर टाइम फास्टर का मतलब ऑक्सीजन वन मॉलिक्यूल होगा, तो फोर मॉलिक्यूल किसके होंगे, उस अननोन गैस के होंगे। तो यहाँ फोर अपॉन वन भी रख सकते हैं आप, लेकिन फ़ायदा कुछ नहीं होगा, इसलिए इसने फोर ही रखा है। Is equal to thirty two. Oxygen का मास कितना होता है, थर्टी टू। यहाँ पे यहाँ पे फिफ्टीन पॉइंट नाइन यानी कि दिया हुआ है तकरीबन किसके, सिक्सटीन के बराबर, एक का ओ टू होता है, क्योंकि ये ओ टू होता है देख लें, तो इसलिए सिक्सटीन को टू से मल्टीप्लाई किया थर्टी टू, तो thirty two divide by M A, दोनों तरफ हम ले लेंगे स्क्वायर रूट, ठीक है। जब स्क्वायर रूट लेंगे तो हमारा रूट कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ हमारे पास इसका लेंगे तो सिक्सटीन आ जाएगा और ये रूट कैंसिल हो गया थर्टी टू आ जाएगा, ये एम ए वहाँ जाके मल्टीप्लाई करेगा, ये सिक्सटीन यहाँ पे आके डिवाइड करेगा, फिर जब ये सिक्सटीन यहाँ पे आके डिवाइड करेगा तो हमारे पास आंसर आ जाएगा ये, यानी कि जो आने वाली गैस है उसका जो मास होगा, जो अननोन गैस है उसका मास कितना होगा, टू, और टू होता किसका है, टू किसका होता है, ऑक्सीजन, हाइड्रोजन का होता है, ठीक है। तो एच टू मॉलिक्यूल जो अननोन गैस इसने कही थी ए, वो बेसिकली कौन सी होगी, वो हाइड्रोजन होगी। ये तकरीबन फोर टाइम फास्टर डिफ्यूज होगी देन ऑक्सीजन के, ठीक है। हाइड्रोजन गैस इफ्यूजेस फ्रॉम, एक नया न्यूमेरिकल आ गया, hydrogen gas effuses from a 10 D M cube vessel in 10 second. अब ये वाला थर्ड वाला फॉर्मूला लग गया जो आपको बताया था मैंने। हाइड्रोजन गैस है यानी कि हाइड्रोजन एच टू है, gas effuses from 10 D M cube, 10 D M का मतलब वॉल्यूम दिया हुआ है हाइड्रोजन का और यहाँ पर 10 सेकंड यानी कि टाइम दिया हुआ है, और हाइड्रोजन गैस का तो मास कितना होगा, हाइड्रोजन का 2 होता है पता है, तो मास हमें पता लग गया। साथ साथ हम डेटा भी बना लेते हैं, देख लेते हैं। टाइम हाइड्रोजन का कितना दिया हुआ है, 10 सेकंड, वॉल्यूम हाइड्रोजन का कितना दिया हुआ है, 10 डी एम क्यूब, और मास हमें पता है अंडरस्टूड है, वो टू एम यू के बराबर होता है, ग्राम पर मोल के बराबर होता है, ठीक है। फिर कहता है calculate the time for effusion of oxygen, oxygen का टाइम मालूम करना है, यानी कि टी ऑक्सीजन हमें फाइंड करना है, और इसके लिए वॉल्यूम कितना है, वो 20 डी एम क्यूब है, मास हमें अंडरस्टूड है ऑक्सीजन का कितना होता है, वो 32 एम यू के बराबर होता है। अब हम फॉर्मूला हमें पता है क्या है, ये है T one upon T two multiply by V two upon V one is equal to M one upon N M two. अब इस एक जगह आर टी वन की जगह पे यानी कि वन वाली जगह पे हम हाइड्रोजन रख देते हैं और टू वाली जगह पे हम ऑक्सीजन रख देते हैं। अब वन वाली जितनी भी पोजीशन है, वन ये है, ये है, ये है, यहाँ पर हाइड्रोजन, यहाँ पे हाइड्रोजन, यहाँ पे हाइड्रोजन, ठीक है। और जो टू वाली पोजीशन है उस जगह पे हम ऑक्सीजन रख देते हैं, तो टू वाली जितनी पोजीशन है वहाँ पे हमने ऑक्सीजन, तो ये फार्मूला बन गया। अब वैल्यूज ही पुट करनी है, आंसर आ जाएगा।
वैल्यूज पुट करते हैं, इस जगह पे हमारे पास टेन आ जाएगा, डिवाइड बाय टी ऑक्सीजन मालूम करना है हमें, मल्टीप्लाई बाय ये हमारे पास वॉल्यूम आ गया ऑक्सीजन का, ये हमारे पास हाइड्रोजन का वॉल्यूम आ गया, मल्टीप्लाई बाय ये ऑक्सीजन हाइड्रोजन का मास आ गया, ये ऑक्सीजन का मास आ गया। ये टेन और ये टेन क्या हो जाएगा, कैंसिल, और ये टू और ये थर्टी टू कैंसिल, तो वन अपॉन सिक्सटीन, और ये हमारे पास आ गया twenty upon this T oxygen. ठीक है, अब इसको रूट से बाहर निकाल लेते हैं, हो जाएगा ज़ीरो पॉइंट टू फाइव, ये टी ऑक्सीजन वहाँ जाके मल्टीप्लाई करेगा, यहाँ के डिवाइड करेगा, तो हमारे पास जब ये डिवाइड करेगा तो ये वैल्यू आ जाएगी। अब डिवाइड करके हमारे पास आंसर आ जाएगा 80 सेकंड्स, यानी कि हमारा जो ऑक्सीजन, अगर इसका टाइम जो है वो 10 सेकंड आ रहा है तो ऑक्सीजन का टाइम कितना होगा, वो 80 सेकंड्स के बराबर होगा। ठीक है, आगे चलते हैं अगले न्यूमेरिकल की तरफ, बल्कि अगले हम लॉ की तरफ चलते हैं। ठीक है, उसके पूरे आप क्वेश्चन अब कर सकते हैं अपने मैंने जो वर्कबुक के दिए। हम डाल्टन लॉ की बात करते हैं। डाल्टन्स लॉ क्या कहता है, Dalton's law of partial pressure, एक मरतबा इस डायग्राम से अंदाज़ा करते हैं। इस डायग्राम में कह रहा है कि ये एक सिलेंडर है, ये एक सिलेंडर है, ये एक सिलेंडर है, इसके अंदर एक गैस मौजूद है जिसका नाम मान लेते हैं हाइड्रोजन है, जो 2.4 एटीएम प्रेशर इसके ऊपर लगा रही है। वॉल्यूम सबका सेम है। इसके अंदर हीलियम है जिसका हमारे पास जो प्रेशर है वो तकरीबन 6 एटीएम के बराबर है, जो इसके अंदर 6 एटीएम प्रेशर अप्लाई कर रही है, और 1.25 मोल जो है वो हीलियम के हैं, वो 0.5 मोल जो है वो हाइड्रोजन के हैं। ठीक है, इसका वॉल्यूम भी 5 लीटर है, इसका वॉल्यूम भी 5 लीटर है, इसका वॉल्यूम भी 5 लीटर है, इसका टेम्परेचर भी 20 सेंटीग्रेड है, इसका भी 20 सेंटीग्रेड है, इसका भी 20 सेंटीग्रेड है। ये बोलता है इन दोनों गैसेस को आप इस कंटेनर में ले आए। जब इस कंटेनर में लेकर आएंगे तो हमारे पास इसके मोल्स और इसके मोल्स ऐड हो जाएंगे, यानी कि ये दोनों मोल्स ऐड होकर 1.75 मोल गैस, यानी कि इसके लॉ के मुताबिक जो मोल्स होंगे वो ऐड हो जाएंगे और जो प्रेशर है वो भी क्या हो जाएगा, ऐड हो जाएगा। यानी कि इसका प्रेशर 2.4 था, इसका 6 था, ये भी दोनों सम हो गए 8.4 हो जाएगा। यानी इस लॉ के मुताबिक अगर हाइड्रोजन का प्रेशर 2.4 है और इसका 6 एटीएम है तो हमारे पास जो है वो लॉ के मुताबिक जो लॉ है वो ये कहता है कि पी टोटल जो है, टोटल प्रेशर जो है वो is equal to बराबर होगा पी वन, यानी partial pressure for one, partial pressure for two, इसमें दो ही दिए में बोल रहा है इससे ज़्यादा भी हों, जितने भी हों उन सबको आपको क्या करना पड़ेगा, ऐड ही करना पड़ेगा, तो आपके पास टोटल प्रेशर आ जाएगा। तो sum of the all partial pressure is total pressure इस लॉ के मुताबिक। ठीक है, तो प्रेशर को हमने सम कर दिया इस लॉ के मुताबिक, इसका कितना था 2.4, इसका 6, दोनों को सम किया 8.4 एटीएम हमारे पास आंसर आ गया। यानी कि हमने जितने भी गैसेस के प्रेशर हैं, पार्शियल प्रेशर है, उनको हम सम कर दे तो हमारे पास टोटल प्रेशर आ जाता है।
The total pressure of the mixture of the यानी कि लॉ क्या कह रहा है पढ़ लेते हैं। The total pressure of the mixture of gases is a sum of partial pressure of gases of the in the mixture, यानी कि मिक्सचर के जो पार्शियल प्रेशर है उनको आप, आप जब एक जगह करेंगे तो वो टोटल प्रेशर के बराबर होगा। मैथमेटिकली अगर हमारे पास एक गैस है जिसका नाम पी ए गैस है, जिसको हम प्रेशर पी ए कह देते हैं, जिसका एक अगली गैस जो बी है उसका बी पी बी कह देते हैं, तीसरी गैस जो पी सी है उसका नाम हम, उसके प्रेशर हम पी सी कह देते हैं, टोटल प्रेशर को हम पी टी कह देते हैं। तो उस केस के मुताबिक अकॉर्डिंग टू डाल्टन लॉ हम इन तीनों गैसेस को क्या करेंगे, उनके प्रेशर को सम करेंगे तो वो टोटल प्रेशर के बराबर होगा। ठीक है, as we know the general gas equation P V is equal to N R T, क्योंकि P V is equal to N R T के बराबर होता है तो एक और इक्वेशन इस तरह प्रेशर पर हो सकती है। हमारे पास प्रेशर जो है वो टोटल प्रेशर पी टी होगा और टोटल प्रेशर जो है हमारे पास एन टी होगा। ठीक है, तो हम क्या कर सकते हैं, इस जगह पी टी लिख सकते हैं और पी टी और ये वी हो जाएगा, यानी कि यहाँ पे पी है, इस जगह पे हम टोटल प्रेशर पी टी कर देंगे, यहाँ पे वी है, वी का वी आ जाएगा क्योंकि ये कांस्टेंट होता है इसके अंदर, नंबर ऑफ मोल का एन टी कर देंगे और आर टी हो जाएगा। ठीक है, इस तरह हमारे पास इक्वेशन किस तरह बन जाएगी, वी यहाँ मल्टीप्लाई कर रहा है, यहाँ के डिवाइड करेगा तो P T is equal to N T R T divide by V. ठीक है, अगली गैस यानी कि पिछली वाली इक्वेशन हमने यहाँ दोबारा लिख ली, ये आ गई। अब हम ये तो टोटल प्रेशर की बात कर रहे हैं और पार्शियल प्रेशर वाले कंटेनर की बात कर रहे हैं, सिमिलर पी ए यानी कि उसका प्रेशर क्या होगा, पी ए होगा और उसका जो नंबर ऑफ मोल होंगे वो एन ए होंगे। तो इधर फॉर्मूले में क्या लिखा जाएगा, P V is equal to N R T में P A is equal to N A, यानी कि यहाँ पे एन टी था, यहाँ पे क्या आ जाएगा एन ए, गैस का नाम आ जाएगा आर टी अपॉन we. ठीक है, अब इन दोनों चीज़ों को हम कंपेयर कर लेंगे, दोनों इक्वेशंस को। जब इन दोनों इक्वेशन को हम कंपेयर करते हैं तो comparing the equation one and two, P A divide by P T हो जाएगा और ये ऊपर वाली इक्वेशन नीचे वाली इक्वेशन दोनों रख दी जाएंगी। यहाँ पे ये पूरी वैल्यू इस पूरी वैल्यू से कैंसिल हो जाएगी, तो आगे हमारे पास क्या आंसर आ जाएगा, P A divide by P T is equal to N A divide by N T. ये एक और इक्वेशन बन गई कि किसी गैस का एक partial pressure divide by total pressure, number of partial number of mole divide by total number of mole. ये एक और इक्वेशन है जो हम अप्लाई करते हैं Dalton's law of partial pressure में। ठीक है, क्वेश्चन कर लेते हैं इसका। क्वेश्चन है mixture of hydrogen gas and oxygen gas exert a total pressure of one eight one point five A T M. कहता है एक गैस हाइड्रोजन है, एक ऑक्सीजन है, उसका total pressure one point five R A T M आ रहा है on the wall of this container, इसकी वॉल के कंटेनर पे। If the partial pressure of hydrogen is one A T M, अगर हाइड्रोजन का पार्शियल प्रेशर वन ए टी एम है, फाइंड the mole fraction, यानी कि find the pressure of oxygen मालूम हमने करना है। तो डेटा में हम देख लेते हैं कि हमें पी हाइड्रोजन दिया हुआ है कितना वन A T M, P total दिया हुआ है हमारे पास कितना वन पॉइंट फाइव ए टी एम। ठीक है, फाइंड हमने क्या करना है, पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन।
ठीक है, डाल्टन लॉ अप्लाई कर देते हैं। डाल्टन लॉ के मुताबिक जो टोटल प्रेशर है वो बराबर होगा दोनों के सम के बराबर होगा। अब हमें मालूम ऑक्सीजन करना है तो ये हाइड्रोजन यहाँ प्लस कर रहा है, वहाँ जाके क्या करेगा, माइनस करेगा। तो हमारे पास क्या हो जाएगा, P oxygen is equal to, यानी कि हम हाइड्रो इसमें टोटल प्रेशर में से इस ऑक्सीजन के प्रेशर को, हाइड्रोजन के प्रेशर को माइनस कर देंगे तो हमारे पास आ जाएगा ऑक्सीजन का प्रेशर कितना, 0.5 ATM। ठीक है, ये इजी सा न्यूमेरिकल था कि आपने सिर्फ प्रेशर पुट करने थे, पार प्रेशर प्रेशर और टोटल प्रेशर, आपको पार्शियल प्रेशर। एक और न्यूमेरिकल देख लेते हैं। In the preparation of oxygen in a laboratory, एक लेबोरेटरी के अंदर ऑक्सीजन प्रिपेयर की जा रही है। 5 C M cube of a moist gas was collected over the water at 25 degree centigrade और इसका प्रेशर इतना है। What volume of dry oxygen at S T P was produce. वो कहता है कि ऑक्सीजन, ड्राई ऑक्सीजन का क्या होगा। बोला मॉइस्ट ऑक्सीजन का वो जो प्रेशर है वो इतना है और आपने ड्राई ऑक्सीजन का प्रेशर मालूम करना है और वेपर्स का जो प्रेशर बता रहा है वो कितना बता रहा है, 24 टोर। ठीक है, तो आपने ऐसे क्वेश्चन में जहां पर आप ये देख सकते हैं कि यहाँ पर एक वॉल्यूम दिया हुआ है, ठीक है, एक दूसरा वॉल्यूम, एक टाइम, एक टेम्परेचर दिया हुआ है और एक प्रेशर दिया हुआ है। ठीक है, एक वॉल्यूम मालूम करना है और एसटीपी का मतलब standard temperature and pressure. Data देखते हैं, समझ में आना शुरू हो जाएगा। एक हमारे पास वॉल्यूम दिया हुआ है 500 सी एम क्यूब, वो ये रहा। एक प्रेशर हमारे पास दिया हुआ है 25 सेंट, टेम्परेचर दिया हुआ है 25 डिग्री सेंटीग्रेड, वो ये रहा। इसमें 273 ऐड करके इसको केल्विन में कन्वर्ट कर लेंगे। पी टोटल हमारे पास जो दिया हुआ है वो कितना दिया हुआ है जी, यहाँ पर 724। पी टोटल इसलिए लिखा है क्योंकि ये वेपर्स और ऑक्सीजन का प्रेशर मिलाकर है, वेपर भी गैस है और ऑक्सीजन भी गैस है, इन दोनों का प्रेशर मिलाकर इसलिए प्रेशर टोटल है। What the volume of dry oxygen at S T P, dry oxygen का वॉल्यूम आपने मालूम करना है। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे पास वॉल्यूम जो है वो we to है, मालूम करना है हमें। टेम्परेचर स्टैंडर्ड कितना होता है 273 केल्विन और प्रेशर स्टैंडर्ड कितना होता है 762। स्टैंडर्ड टेम्परेचर एंड प्रेशर से हमने ये ले लिया। वाटर वेपर का प्रेशर कितना दिया हुआ है 24 टोर। हमने डाल्टन्स लॉ यहाँ पे अप्लाई करना है। डाल्टन्स लॉ आप कैसे अप्लाई करेंगे कि हमारे पास जो टोटल प्रेशर है वो बराबर है pressure of oxygen plus pressure of water vapour. हमें क्योंकि सिर्फ ऑक्सीजन का वॉल्यूम मालूम करना है, यहाँ पढ़ लें what volume of dry oxygen, तो इसका हमें वेपर्स का प्रेशर माइनस करना पड़ेगा। तो यहाँ ऑक्सीजन का प्रेशर, यहाँ पे प्रेशर वाटर का प्लस कर रहा है, वहाँ जाके क्या करेगा माइनस। तो इस तरह हमारे पास प्रेशर ऑक्सीजन बराबर आएगा pressure total divide by minus water vapour pressure. Total pressure हमारे पास कितना दिया हुआ है 724, वो ये रहा। इसमें से हम वाटर वेपर प्रेशर ये वाला क्या कर देंगे माइनस, तो seven zero seven double zero torr यानी सेवन हंड्रेड टोर हमारे पास प्रेशर ऑक्सीजन का आ जाएगा। इसको हम पी वन भी कह सकते हैं। अब इस इक्वेशन में हमें पता है कि कौन सा फार्मूला अप्लाई होगा, P one V one upon T one is equal to P two V two upon T two.
अब इसमें हमें V2 मालूम करना है तो ये यहाँ पे आके डिवाइड करेगा और ये वहाँ पे जाके मल्टीप्लाई करेगा, तो इक्वेशन इस तरह बन जाएगी। अब सिर्फ आपने वैल्यूज़ पुट करनी है, वैल्यूज़ पुट कर लें और जब आप वैल्यूज़ पुट करेंगे और फिर इनको मल्टीप्लाई डिवाइड करेंगे तो आपके पास वॉल्यूम आ जाएगा four two one point eight nine centimetre cube. तो आपके पास ये वॉल्यूम होगा इस कंडीशंस पे। बोल रहा है इस कंडीशन में वॉल्यूम ये था तो इस कंडीशन में वॉल्यूम ड्राई ऑक्सीजन का वो ये होगा। तो सिंपली इस क्वेश्चन में आपने सिर्फ इतना करना है कि आपने जो भी पी यहाँ पे दिया होगा पहला, उसमें से आपने वाटर प्रेशर क्या करना है, माइनस करना है वाटर वेपर प्रेशर, और इसको आपने P V one V one upon T one is equal to P two V two upon T two में रख देना है। ठीक है, एक और क्वेश्चन दिया, mixture of gas at 760 torr contain 2 moles of nitrogen and 4 moles of carbon dioxide, what is the partial pressure of each gas in torr. ठीक है, तो यहाँ पर आपने वो बता रहा है, अब ये दूसरा वाला फार्मूला अप्लाई होगा यहाँ पे, वो कौन सा वाला, हमने P upon P T divide by is equal to N A upon N T. अब आप यहाँ पे टोटल प्रेशर देख लें किसके बराबर है, 760 के। नंबर ऑफ मोल नाइट्रोजन के दिए हुए कितने, 2 mole, number of mole hide carbon dioxide के दिए हुए 4 मोल, तो इन दोनों के मोल जमा होंगे तो टोटल नंबर ऑफ मोल मिल जाएगा 6 मोल, 2 और 4 is equal to 6 mole. आपने मालूम करना what is the partial pressure of each gas, दोनों का पार्शियल प्रेशर मालूम करना है तो P N two is equal to question mark, P C O two is equal to question mark. ठीक है, तो सबसे पहले हम नाइट्रोजन का प्रेशर मालूम कर लेते हैं। नाइट्रोजन का प्रेशर मालूम करने के लिए फार्मूले में आप एक ही जगह पर रख दें क्या चीज़, एन टू यानी नाइट्रोजन, तो P N two divide by P T is equal to N N two divide by N T. अब वैल्यूज रखनी है आपने जस्ट, और जब वैल्यू रखेंगे तो आपके पास यहाँ टोटल प्रेशर की जगह पे 760, नाइट्रोजन के मोल 2, टोटल मोल 6। जब वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे, जब इसको कैलकुलेट करके जब आंसर लिखेंगे तो हमारे पास आएगा P nitrogen is equal to two fifty three point three three torr pressure आ जाएगा। जब आपको एक प्रेशर मालूम हो गया तो दूसरा प्रेशर जस्ट आपने माइनस करके निकाल लेना है। मिसाल के तौर पर पी टी के बराबर होगा P nitrogen plus P oxygen, P carbon dioxide. आपने कार्बन डाइऑक्साइड का प्रेशर अब मालूम करना है, पी नाइट्रोजन में जाके क्या करेगा माइनस, तो P carbon dioxide is equal to P T minus P nitrogen. P total आपके पास दिया हुआ है 760, नाइट्रोजन का आपने कैलकुलेट किया हुआ यहाँ रख दें, इसमें से इसको माइनस करें, आपके पास ये आंसर आ जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड के प्रेशर का, P carbon dioxide is equal to five zero six point six six seven torr आ जाएगा। ठीक है, ये एक और न्यूमेरिकल दिया हमारे पास। इस न्यूमेरिकल में कह रहा है कि हमारे पास ये एक, इतना एक कंटेनर है जिसको 12.5 डी एम क्यूब जो है उसका जो है वो वॉल्यूम है, और उसके कारण इसमें जो है हमारे पास सी एच फोर जो है वो 4 ग्राम दिए हुए हैं, नाइट्रोजन जो है 1.8 ग्राम दिए हैं, जीनोन जो है वो 10 ग्राम दिए है। कहता है what is the total pressure of this vessel, total pressure आपने मालूम करना है।
आपके पास वॉल्यूम दिया हुआ है, आपने जो सी एच फोर के नंबर ग्राम में मास है उसको आप मोल में कन्वर्ट करेंगे, मॉलिक्यूलर वेट से डिवाइड करेंगे 16 से सी एच फोर के, 0.25 मोल आ गया हमारे पास सी एच फोर का। और इसी तरह आप नाइट्रोजन का 1.8 ग्राम दिया हुआ है, 28 से इसके मॉलिक्यूलर वेट से डिवाइड करेंगे तो नाइट्रोजन के मोल आ जाएंगे। और फिर आप जीनोन का जो 10 ग्राम दिया हुआ है, जीनोन के एटॉमिक मास से डिवाइड करेंगे 131 से तो जीनोन के मोल आ जाएंगे। इन तीनों मोल्स को आप सम कर लें तो आपके पास आ जाएगा 0.3905 मोल। अब आपके पास टोटल नंबर ऑफ मोल आ गया अकॉर्डिंग टू डाल्टन्स लॉ। आपने मोल्स को सम कर लिया, आप मोल सम कर लें या सबका पहले आप मोल से P V equal to N R T put करके प्रेशर निकाल के प्रेशर सम कर लें, बात एक ही है। ठीक है, टोटल प्रेशर आपने फाइंड करना है। टी हमारे पास जीरो सेंटीग्रेड दिया हुआ है यहाँ पे, ठीक है, ये रहा। अब इसमें 273 ऐड करके केल्विन में कन्वर्ट कर लेंगे और आर की वैल्यू आपको पता है वो 0.0821 A T M D M cube mole inverse kelvin inverse के बराबर होती है। P V equal to N R T put कर देते हैं, पी की जगह पी की वैल्यू, we की जगह वी की वैल्यू और एन की जगह पे एन जो आपने फाइंड किया ये वाला वो यहाँ रख देंगे, आर की वैल्यू और टेम्परेचर की वैल्यू यहाँ आ जाएगी। सब मल्टीप्लाई डिवाइड कर मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास ये वैल्यूज़ को मल्टीप्लाई करें तो ये आंसर आ गया। यहाँ मल्टीप्लाई कर रहा है, यहाँ आगे क्या करेगा, डिवाइड करेगा। जब यहाँ पे आके डिवाइड करेगा तो आपके पास आंसर आ गया pressure is equal to 0.7 A T M. तो आपने इस तरह प्रेशर निकाल लिया। ये पॉइंट का फ़र्क आ सकता है इसके अंदर, 0.699 भी हो सकता है। ठीक है, तो आपने टोटल प्रेशर निकाल लिया। अच्छा, अब आइडियल गैस क्या है हमारे पास, हमें पता है आइडियल गैस क्या होती है, जिसको हमने इमेजिन किया हुआ है जो हमारे गैस लॉस को फुलफिल करती है या ओबे करती है, जो काइनेटिक मॉलिक्यूलर थ्योरी के तमाम पॉस्टुलेट को ओबे करे, वो आइडियल गैस है। रियल गैस क्या है, नॉन आइडियल गैस क्या है, जो एग्जिस्ट करती है हमारे पास, और मिसाल के तौर पर नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, जितनी भी गैसेज हैं जो एग्जिस्ट करती हैं वो हमारे पास कहलाती हैं नॉन आइडियल गैसेस। ठीक है, डेविएशन करती है किस केसेस पे, अगर आप ये कहते हैं there are no force of attraction, जो हमारे पास आइडियल गैस है उसके अंदर कोई फोर्स ऑफ अट्रैक्शन नहीं होती among the molecule of gases, the actual volume of gases volume is negligible as compare to the volume of vessel. आगे जो आइडियल गैस है उसको हम कहते हैं कि इसका जो हमारे पास वॉल्यूम है वो निग्लिजिबल है, लेकिन जो हमारे पास जो डेविएशन आती है वो इसी बुनियाद पे आती है कि जो हमारा रियल गैसेज हैं उसके अंदर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन भी होती है, और जो आइडियल गैस है उसको कहता है कि फोर्स ऑफ अट्रैक्शन नहीं होती, यहाँ डेविएट करता है। और दूसरा पॉइंट ये कहता है कि हमारे पास जो मॉलिक्यूल हैं आइडियल गैस के उसका वॉल्यूम निग्लिजिबल होता है, लेकिन हम ये कहते हैं कि रियल गैस का वॉल्यूम निग्लिजिबल नहीं होता। ठीक है, तो ये हमारे पास गैस का टॉपिक ख़त्म हो गया। अब इस गैस के टॉपिक के बाद हमने लिक्विड टॉपिक शुरू करना है। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।